दोस्तों, तुलसी जी का पौधा बहुत ही लकी माना जाता है और हमारे यहाँ लगभग सभी घरों में हम तुलसी को लगाना बहुत ही शुभ होता है। तो तुलसी जी के पौधे को लगाने के बाद देखिए उसमें जो ग्रोथ होती है, किस प्रकार से अच्छी ग्रोथ है और काफ़ी ज़्यादा घना इस प्रकार से देखिए, जैसे ये मेरा पौधा है, घना कैसे बनाना है। तो हम आज कुछ आठ स्टेप में बात करेंगे। आठ स्टेप अगर आप फॉलो करते हैं तो आपका पौधा इस तरह से काफ़ी घना इस प्रकार हो जाएगा, वो भी एक महीने के अंदर। तो क्या क्या करना है कौन कौन सी कंपोस्ट देनी है, जो कंपोस्ट मैं आपको बताऊंगा बहुत ही नॉर्मल सी कंपोस्ट है जो आपके पास हर वक्त अवेलेबल होती है, आप उसे ही दे के अपने तुलसी जी के पौधे को इस प्रकार घना बना सकते हैं। तो दोस्तों, जो आठ सिंपल steps हैं मैं आपको बताता हूं, आप एक एक करके उनको ध्यान से सुनते जाइए और अपने प्लांट्स में उसको अप्लाई कीजिए। फिर आप देखेंगे एक महीने के अंदर आपके तुलसी पौधे की ग्रोथ इस प्रकार से आपको दिखने लगेगी। जिसमें सबसे पहला स्टेप होता है दोस्तों, वो होता है पौधे का चुनाव करना। तो जब भी आप पौधा चुने तो हेल्दी प्लांट चुने, जिससे कि जो ड्राई लीव्स हैं वो ना हो या फिर पौधे में आ, कोई फंगस अटैक या फिर कोई कीड़ा ना लगा हो। रूट्स रूट बॉल उनकी जरूर चेक कर लें, वो काफ़ी अच्छी होनी चाहिए। अब मैं आपको एक चीज़ और बता दूं दोस्तों, देखिए तुलसी दो प्रकार की होती हैं। एक इस प्रकार से जो ये आप देखिए इसका सेट थोड़ा ब्लैक में आता है, इसकी डंडियां जो होती हैं वो ब्लैक कलर की होती हैं और दूसरी वाली प्योर ग्रीन कलर की होती है। इनके दो नाम दिए गए हैं, जो ग्रीन वाली होती है उनको रामा तुलसी बोलते हैं और जो ये ब्लैक वाली होती है इसे श्यामा तुलसी बोला जाता है। पर दोनों का महत्व एक ही है, तुलसी पौधे की मेडिसिनल वैल्यू और जो स्पिरिचुअल वैल्यू है वो एक है हमारे लिए। अब दोस्तों जो हमने पौधा सेलेक्ट कर लिया है तो उसके लिए हमें सॉइल मिक्स बनानी है। तो सॉइल मिक्स जो मैं बताऊं आपको, तुलसी जी को बहुत ही ड्रेन सॉइल पसंद है, पानी बिल्कुल टिकना नहीं चाहिए। तो मैं जो मिक्सचर मैं बनाता हूं, मैं आपको बताऊं कि मेरे जो तीनों ही गमले में जो मिक्सचर पड़ा हुआ है वो है जिसमें 50 परसेंट आपका नॉर्मल गार्डन सॉइल होता है और 30 परसेंट हम उसमें लेंगे काउ डंग कंपोस्ट। ध्यान दीजिए, काउ डंग कंपोस्ट लेंगे और दूसरी कोई कंपोस्ट हमें नहीं लेनी है। साथ में 10 परसेंट हम मिलाएंगे इसमें कोकोपीट या आप रेत मिला सकते हैं, जो जो इसका मॉइस्चर है, जो मिट्टी का जो टेक्सचर है उसे अच्छा बनाएगा। साथ में जो बचा हुआ 10 परसेंट दोस्तों उसमें हम मिलाएंगे सरसों की खली और नीम खली को मिक्स करके इस मिक्सचर को हम मिट्टी को तैयार करेंगे, सॉइल मिक्स को तैयार करेंगे और उसमें हम अपने इस तुलसी के प्लांट को गमले में, जो कि पौधे के हिसाब से 10 से 12 इंच का गमला सफिशियंट होता है तुलसी को लगाने के लिए, तो उसमें हम लगा देंगे इस पौधे को। उसके बाद हम उसमें करेंगे अच्छे से वाटरिंग। और अब आता है जो सबसे ज़रूरी चीज़ होता है, मेरे से कई बार पूछते हैं लोग कि तुलसी का पौधा इंडोर प्लांट है क्या, उसे हम इंडोर रख सकते हैं? तो आप सभी ध्यान से सुनिएगा कि तुलसी जी को आप इंडोर बिल्कुल मत रखिए, इन्हें फुल सनलाइट की आवश्यकता होती है अच्छी ग्रोथ के लिए। तो आप तुलसी के पौधे को लगा के उसमें वाटरिंग करने के बाद इसे फुल सनलाइट में प्लेस कीजिए।
फिर आप 10 से 15 दिन में आपको करना क्या है दोस्तों, एक बार मिट्टी की गुड़ाई ज़रूर करनी है। मिट्टी को ढीली करते रहिए 10 से 15 दिन में एक बार। उसके बाद दोस्तों आ जाते हैं जब पौधे की ग्रोथ होने लग जाए, इस प्रकार से देखिए इसमें मंजरियाँ लगी हुई हैं तो जब मंजरियाँ लगने लग जाती हैं तो इसकी ग्रोथ स्लो हो जाती है, क्योंकि जब मंजरियाँ होती हैं तो पौधा अपनी पूरी एनर्जी इन मंजरियों को मैच्योर करने में लगा देता है। तो आपको क्या करना है, इन मंजरियों को हटाते रहना है टाइम टाइम पे। तो दोस्तों इन मंजरियों को हमें हटा देना है। जब हम इन मंजरियों को हटा देंगे तो जो तुलसी जी का पौधा है वो अपनी एनर्जी जो है वो पौधे की ग्रोथ पे लगाने लग जाएगा। तो इसमें पौधे में काफ़ी अच्छी ग्रोथ होगी। साथ में मैं आपको बता दूं, जो ब्रांचेज नीचे की तरफ लटक रही हैं या जिनमें आपको ग्रोथ ना दिखाई दे रही हो, रुक गई हो, तो उसकी आप प्रूनिंग करते रहिए। शायद ये कुछ लोगों को अच्छा ना लगे कि हम तुलसी जी को प्रून कर रहे हैं, पर ये तुलसी जी की ग्रोथ के लिए बहुत ही ज़रूरी स्टेप है, तो इसको ज़रूर फॉलो करना है आपको। तो देखिए इस प्रकार से हम इस पौधे की सारी मंजरियों को हटा देंगे। तो दोस्तों देखिए इस प्रकार से हमने सारी मंजरियों को इस पर से रिमूव कर दिया है। अब मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, जब पौधा आप नया पौधा ला के लगाते हैं और वो छोटा होता है, जैसे देखिए ये पौधा है हमारा, इस प्रकार से छोटे पौधे में, तो जब पौधा नई ग्रोथ कर रहा होता है तो इसकी जो मेन टिप होती है इसे आपको पिंच करना है। ये इसलिए होता है क्योंकि ये जो आपको नीचे दो ब्रांचेस दिख रही हैं, जब आप यहाँ से इसे कट कर देंगे तो ये दो ब्रांचेस अच्छे से ग्रोथ करेंगी और पौधा वहाँ से बुशी होना स्टार्ट करेगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कंपोस्टिंग की। तो जो कंपोस्टिंग मैं आपको बताने जा रहा हूँ, कंपोस्टिंग जो आपको देनी है उसके लिए पहले पहली जरूरी स्टेप है, हर पंद्रह दिन पे आप एक बार गमले की इस मिट्टी की गुलाई गुड़ाई कर लें, जिससे मिट्टी ढीली हो जाए और रूट्स तक ऑक्सीजन काफ़ी आसानी से पहुंचने लगे। ये बहुत ही ज़रूरी स्टेप है। इस प्रकार से गुड़ाई करने के बाद जो कंपोस्ट आपको देनी है, बहुत ही सिंपल सी कंपोस्ट है। इस प्रकार से देखिए, नॉर्मल आप काउडंग कंपोस्ट, अगर आपको काउडंग नहीं अवेलेबल होता है तो वर्मी कंपोस्ट ले सकते हैं, और इसमें एक से दो मुट्ठी नीम खली जरूर ऐड कर ले और इन दोनों को आपस में अच्छे से मिक्स कर लें। इस प्रकार से देखिए ये हमारी कंपोस्ट तुलसी पौधे के लिए रेडी हो गई है। इसे आपको महीने में एक बार 10 से 12 इंच के गमले में दो मुट्ठी इस कंपोस्ट को देना है। इस प्रकार से ये देखिए, इसे हमने और मिट्टी में ऐसे मिक्स कर देना है अच्छे से। मिक्स करने के बाद आप इसमें कर दें वाटरिंग, जिससे कि ये कंपोस्ट जो हमने दी है वो मिट्टी में मिल जाए। इसके बाद जो मैं दूसरी कंपोस्ट आपको बता रहा हूँ वो बहुत ही आसान है बनाना। कैसे बनाना है तो मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, ये हमने एक गिलास पानी लिया हुआ है और उसमें जो गाय के गोबर का कंडा बनाते हैं हम, वो कंडा इसमें डाल दिया था। इसकी वजह से ये देखिए, ये पानी हमारा जो लिक्विड कंपोस्ट है, इसे आप 10 से 12 घंटे के लिए डाल के छोड़ दें या फिर 24 घंटे छोड़ दें तो वो और बेहतर होता है। तो इस प्रकार से ये बन के रेडी है और इसमें हम ऐड करेंगे जितनी कंपोस्ट हमने बनाई है उतना ही पानी।
तो दोस्तों, जितना हमने कंपोस्ट बना रखा है, उसमें उतना ही मात्रा हम पानी का और ऐड कर देंगे। अब देखिए, ये हमारा रेडी टू यूज कंपोस्ट हो गया है। इस कंपोस्ट को हम इस गमले में अपने यूज करेंगे। यूज करने से पहले हम जान लेते हैं कि तरीका कैसे यूज करना है। तो जब भी हम लिक्विड कंपोस्ट यूज करते हैं, मिट्टी में हल्की नमी होनी चाहिए और उसकी गुड़ाई ज़रूर कर लें, क्योंकि जब गुड़ाई कर लेंगे तो जो कंपोस्ट हम देंगे वो रूट्स तक आसानी से पहुंचता है। और नमी क्यों आवश्यक है? क्योंकि लिक्विड कंपोस्ट जब हम देते हैं तो मिट्टी में नमी होगी तभी वो पूरे गमले में अच्छे से डिस्ट्रीब्यूट होता है, फैलता है। अगर मिट्टी ड्राई है तो ऊपर की सतह पर ही हमारी कंपोस्ट खत्म हो जाती है, नीचे तक नहीं जा पाती है। तो इस प्रकार से देखिए, हमने रूट्स के किनारे किनारे जो हमने कंपोस्ट बनाई है, लिक्विड कंपोस्ट, इसको हमने दे दिया। इसे महीने में एक बार देना है, इससे ज़्यादा हमें नहीं देना है। तो इस प्रकार से हमारी दोनों कंपोस्ट जो हमने आपको बताया, ये आप अपने तुलसी जी के पौधे में दे सकते हैं। और इससे आप देखेंगे जो इसका रिजल्ट आपको मिलेगा वो काफ़ी अच्छा, एक महीने में आपको अपनी तुलसी पे काफ़ी अच्छी ढेर सारी ग्रोथ और काफ़ी घना आपका tulsiplant हो जाएगा। तो अगर आपने भी तुलसी पौधा लगा रखा है तो एक बार इन steps को ज़रूर ट्राई करें और अपने तुलसी पौधे को इस प्रकार से घना बनाएं।